हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे हैप्पीएस्ट माइंड के बारे में। इस कंपनी के अंदर जो दोस्तों latest news आए हैं उसको इस वीडियो में यहाँ पर हम कवर करेंगे और उसी के साथ कंपनी के अंदर जो आने वाला ब्राइट फ्यूचर है उसको भी अंडरस्टैंडिंग कर लेते हैं। एंड दोस्तों, हैप्पीएस्ट माइंड कंपनी के क्वार्टर फोर के रिजल्ट कब आने वाले हैं और हम किस तरीके से एक्सपेक्ट कर सकते हैं वो भी अंडरस्टैंडिंग यहाँ पर हम करने वाले हैं। बहुत सी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। एंड सबसे बढ़िया बात ये याद रखना कि हैप्पीएस्ट माइंड का जो ब्राइट फ्यूचर है वो आपको आने वाले कुछ ईयर्स में काफ़ी बढ़िया देखने को मिलेगा। तो क्या-क्या हो रहा है, किस तरीके से शेयर होल्डिंग पैटर्न में बदलाव वगैरह देखने को मिले, सब कुछ यहाँ पर हम हैप्पीएस्ट माइंड इस कंपनी से रिलेटेड डिस्कस करेंगे। अभी देखिए, जो खरीद कर बैठे हैं उनके लिए भी इम्पोर्टेंट है और जो डिस्काउंट में शेयर को ख़रीदना चाहते हैं उनके लिए भी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छा लगे, मेरे एफर्ट पसंद आए तो Kamai Ka Adda इस यूट्यूब चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना। आप दोस्तों, आपको मैं इन्फोसिस के और जो एच सी एल टेक्नोलॉजी कंपनी है उनके क्वार्टर फोर के रिजल्ट थोड़े डिस्कस कर कर बताऊंगा। अब सभी को ये सवाल आएगा कि सर आप इन कंपनियों को क्यों कवर कर रहे हैं। तो दोस्तों, जिस तरीके से हैप्पीएस्ट माइंड इस कंपनी का रेवेन्यू फॉरेन कंट्री से आता है, उसी तरीके से इन्फोसिस, एच सी एल टेक्नोलॉजी या टी सी एस वगैरह जितने भी बड़े कंपनीज हम देखते हैं इंडिया में IT के बिजनेस से जुड़े हुए, उनका मेजरली जो रेवेन्यू है, जो इनके कस्टमर है वो फॉरेन कंट्रीज़ में है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि इन्फोसिस का जो नेट प्रॉफिट है दोस्तों वो तीस परसेंट जंप होते हुए आपको देखने को मिला है और आपके आगे है। रेवेन्यू थोड़ा यहाँ पर ज़्यादा इम्प्रूव नहीं हुआ, बट प्रॉफिट कंपनी ने अच्छा कमाए वाला देखने को मिला है। अब अगर हम एच सी एल टेक्नोलॉजी के बारे में बात करें, ये भी कंपनी बहुत बड़ी है और इसका भी बहुत ही अच्छा नाम इंडियन मार्केट में है। तो इसके आज रिजल्ट लगे हैं, तो वो भी हम देखते हैं कि नेट प्रॉफिट इसका फ्लैट है। तो दोस्तों, ऐसा यहाँ पर बहुत कम देखने को मिल रहा है कि हर किसी IT company के रिजल्ट बहुत ही अच्छे या बहुत इम्प्रेसिव आएंगे बोलकर। देखिए, थोड़ा उन्नीस बीस रहेगा, बट कंपनीज अच्छे खासे इम्प्रूवमेंट के साथ में नंबर शो करेंगे। अब यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे कि हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर के रिजल्ट कब आने वाले हैं, उससे रिलेटेड। अगर दोस्तों यहाँ पर हम हैप्पीएस्ट माइंड के जो ऑफिशियल डिटेल्स देखें तो हैप्पीएस्ट माइंड ये कंपनी अपने क्वार्टर फोर के रिजल्ट 6 मई को 2024 6 मई को शो करेगी और आपकी नज़रें कंपनी के रिजल्ट पर होनी चाहिए। अब सवाल काफ़ी निवेशक के ये भी थे कि सर न्यूज़ वगैरह तो बहुत सी चीज़ें यहाँ पर हम आपको बताएंगे, बट ये जो सवाल सभी का था कि सर कंपनी पर कर्जा बढ़ रहा है, तो मैं आपको बताता हूँ। देखिए, हैप्पीएस्ट माइंड के पास लॉन्ग टर्म जो कर्जा है वो 112 करोड़ का है और शॉर्ट टर्म है 21 करोड़ का। बट दोस्तों थोड़ा यहाँ पर शॉर्ट टर्म, अ, प्रीवियस है ये, अ, 21 करोड़ का, अ, जो शॉर्ट टर्म है वो थोड़ा ज़्यादा ही है 363 करोड़ का। तो ये कर्जा काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिला है ये जो शॉर्ट टर्म के अंदर। बट दोस्तों अभी कैश कितना है उससे हम समझ पाएंगे कंपनी में क्या दम है बोलकर। तो देखिए, हैप्पीएस्ट माइंड पर बर्डन नहीं है क्योंकि दोस्तों कंपनी के पास 674 करोड़ का कैश है, यानी कि दोनों जो भी शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म कर्जा मिलाने के बाद भी ये जो कैश है वो कई गुना अच्छा है और ज़्यादा है। तो इसलिए कंपनी के ऊपर जो यहाँ पर हम बर्डन समझते हैं कि क्या, जो भी यहाँ पर कर्जे से रिलेटेड वो उतना ज़्यादा दिखाई नहीं देता है। अब दोस्तों एक न्यूज़ जो कल आई थी वो भी मैं आपको कवर कर कर बताता हूँ जिसका आप सभी को बेनिफिट मिल सके। देखिए, जो हैप्पीएस्ट माइंड के एक्टिविटीज़ है, ऐसे तो मुझे नहीं लगता है दोस्तों कि कंपनी को, अ, रिवर्स ले जाने वाली कोई भी एक्टिविटी नहीं है। सभी एक्टिविटी हैप्पीएस्ट माइंड के वो कंपनी को आगे ले जाने के लिए एक न्यू गोल्स को अचीव करने के लिए दिखाई दे रहे हैं और मुझसे भी ज़्यादा आप समझ पाएंगे अगर आप कंपनी को ऑब्जर्व करते हैं तो। तो खास कर कर अभी हम इस न्यूज़ को अंडरस्टैंडिंग करें। Happiest Mind to acquire software technology for rupees seven hundred seventy nine crore rupees. देखिए दोस्तों, इस कंपनी को जो एक्वाइजिशन इन्होंने किया वो कितने बड़े अमाउंट के साथ किया है। इतना बड़ा पैसा ऐसे ही कोई भी कंपनी लगाती नहीं है। कोई ना कोई कंपनी में आउटपुट या कंपनी से उनको बेनिफिट है बोलकर ही हैप्पीएस्ट माइंड ने इतना बड़ा पैसा इस यहाँ पर टेक्नोलॉजी कंपनी में निवेश किया है। तो अभी यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इस कंपनी का जो बिजनेस मॉडल है उसको और साथ ही खुद के जो बिजनेस को बढ़ाने के लिए ही इन्होंने ये इतना बड़ा दोस्तों एक्वाइजिशन हम कह सकते हैं किया है 100% स्टेक का। और आप यहाँ पर नोएडा बेस ये कंपनी है जिसको ज़बरदस्त पैसों का ऑफ़र देकर इन्होंने खरीद लिया और बहुत बढ़िया बात है। तो इस तरीके से ये आगे जो अचीवमेंट्स रहेंगे उसके लिए टारगेट लेकर चल रहे हैं और बहुत अच्छी बात है दोस्तों कि हैप्पीएस्ट माइंड एक कंपनी अपने जो क्लाइंट है नेशनल इंटरनेशनल लेवल के उसको बहुत अच्छे से इम्प्रूव कर रही है। अगर हम इसके मार्केट कैप की बात करें तो बारह हज़ार छः सौ यहाँ पर चौंसठ करोड़ का, चौंसठ करोड़ का सॉरी यहाँ पर मार्केट कैप है इसका। और कंपनी के जो यहाँ पर हम रिटर्न ऑन इक्विटी और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें, सभी चीज़ें बढ़िया है। और कंपनी के जो शेयर होल्डिंग में उतना कुछ खास बदलाव देखने को नहीं मिला। अगर आप पब्लिक की होल्डिंग देखेंगे तो वो अभी भी कांस्टेंट ही है। और जो डी I S है एफ I S है, उसमें एफ I S ने थोड़ा स्टेक कम किया, बट दोस्तों डी I S का स्टेक थोड़ा सा बड़ा है, यानी कि उतना बड़ा कोई बदलाव ना एफ I S का ना दोस्तों डी I S का देखने को मिला। और वैसे तो आपको कंपनी के अंदर के डेली बेसिस के बहुत से अनाउंसमेंट देखने को मिलते रहेंगे, जो कंपनी एक्वाइजेशन करती है या बहुत से यहाँ पर चीज़ें जो कंपनी के लिए बेनिफिशियल है उसे ये लेकर आते ही रहते हैं। तो आपकी नज़रें हैप्पीएस्ट माइंड पर रहनी चाहिए। और देखिए दोस्तों, हैप्पीएस्ट माइंड का शेयर बेनिफिशियल इसलिए है लॉन्ग टर्म के निवेशक के लिए क्योंकि कंपनी एक गोल लेकर चल रही है। अभी 818 पर शेयर ट्रेड कर रहा है, जो फिफ्टी का हाई जो हज़ार रुपये का है उससे कई परसेंट में हम कह सकते हैं कि ये डाउन चल रहा है। और अगर हम टॉप टू बॉटम भी देखें तो ये शेयर आज भी दोस्तों, अगर हम इसके कुछ पाँच साल के चार्ट पैटर्न को देखें और उसको हम कंपेयर करें तो हम कह सकते हैं कि ये स्टॉक आज भी 40 से 50 परसेंट डिस्काउंट में है। तो आप बिल्कुल स्टडी कीजिए इस कंपनी को। Thank you so much.